हेलो बच्चों, नमस्कार। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद बहुत अच्छे होंगे, शानदार, जिंदाबाद, जबरदस्त होंगे बच्चों। बच्चों एक थंबनेल अभी आपने देखा होगा, 2 अक्टूबर को अगर आपको संपूर्ण हिंदी का रिवीजन करना है तो आ, क्या दिक्कत है कोई? 2 अक्टूबर को आप इस क्लास का पूरा लुत्फ उठा रहे होंगे बच्चों। ये 12 घंटे लगातार हमारे एक टीचर हैं नवीन शर्मा, जिसको आप लोग जानते होंगे, तो वो पूरे 12 घंटे के साथ एक साथ आपके साथ खड़े रहेंगे और कंप्लीट हिंदी करेंगे। अगर आपको बहुत जल्दी है, मैं कहूँगा आप सभी को एक ओवरव्यू इस क्लास से मिल जाएगा, सभी बच्चों को उस क्लास में जरूर आना चाहिए। तो आपको कम से कम ये विश्वास तो हो जाएगा कि हिंदी ऐसी चीज नहीं है जिसको हम, हम सीख ही नहीं सकते। हर बच्चे को उस क्लास में बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। तो बच्चे 2 अक्टूबर का दिन याद रखना, 2 बजे का टाइम, सॉरी 8 बजे का सुबह टाइम होगा, शाम के 8 तक ये क्लास चलने वाली है। चलिए बच्चे आ जाइए, और आप सब लोगों के सामने अब एक लक्ष्य भी है, और लक्ष्य क्या है आप सबको पता है कि 28 नवंबर को मेरा पेपर है। और बच्चे हम 28 नवंबर बार-बार इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि अगर आपका CTET का है तो वो 13 दिसंबर का है। यदि हम 28 नवंबर को लक्ष्य लेके चलेंगे तो आपका UP TET तो निकलेगा ही, CTET भी निकलेगा। तो CTET वाले बच्चे भी अब मैं 28 नवंबर हमारे सभी टीचर्स के मन से निकलेगा। हम कोशिश करेंगे कि 10 तक, 10 नवंबर तक आपका कोर्स पूरी तरह से कंप्लीट हो। और बिल्कुल बच्चे, कोई एक बच्चे का मैं कल कमेंट देख रहा था, सर आप जल्दी जल्दी तो नहीं करवाओगे इस चक्कर में, जल्दी कोर्स खत्म कराने के चक्कर में। बेटा जल्दी कोर्स क्यों खत्म कराएंगे, हम उतना सब पढ़ाएंगे जितना आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा, उस स्पीड से पढ़ाएंगे जिससे अभी पढ़ा रहे हैं। अगर आपको ये जल्दी लग रहा है तो फिर आपको स्लो कहीं लग ही नहीं सकता। बच्चे हम वो हर संभव कोशिश कर रहे हैं जिससे आपको हर एक पॉइंट समझ में आए और रिवीजन की कम से कम जरूरत हो। इस चैनल की सबसे खास बात बच्चे ये है कि आपको रिवीजन की कम से कम जरूरत पड़े। और बच्चों आप सभी को, आप सभी को हर क्लास की पीडीएफ भी मिल रही होगी जो पेड कोर्सेज में भी टाइम से नहीं मिलती, और यहां आपको फ्री कोर्स में भी बच्चे हम अपनी ये जिम्मेदारी समझते हैं कि बच्चे को पीडीएफ चाहिए ही चाहिए, क्योंकि वो अपने इतने अच्छे नोट्स नहीं बना पाता है कई बार। तो बच्चों rojgar with ankit ऐप पर एक सेकंड ही फोल्डर है पेड क्लास से अगला, किसी के में वो टीचिंग क्लास फोल्डर शो करेगा, किसी के में वो बाबू बैच फोल्डर शो करेगा। अपडेट कर लिया तो वो टीचिंग क्लास पीडीएफ शो कर जाएगा। जिसका पुराना वर्जन है उसके में वो बाबू बैच शो करेगा, उस पर क्लिक करेंगे आपको हर सब्जेक्ट की पीडीएफ मिलेगी। दो सब्जेक्ट, दो क्लास हुई है हर सब्जेक्ट में, पूरी दोनों क्लासेस की पीडीएफ आपको वहां से मिल जाएगी। डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट निकलवा सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं बच्चों। ठीक है, क्या सबको इस बात की पता है ना बच्चों कि पीडीएफ कहां मिल रही है? ठीक है, चलो बहुत अच्छी बात है बच्चों। ये लाइन भी मैंने नीचे इसलिए ही चलवाई है कि आपको पीडीएफ का पता चल सके कि कहां है। ठीक है, <clears throat> और आप सबको पता लग रहा होगा कि वो वास्तव में बहुत शानदार नोट्स हैं। ठीक है, और वो बहुत बच्चे बहुत काम आने वाले हैं आपके आगे। अब बच्चे मैं शुरुआत करता हूं। बच्चों हम varnmala में पढ़ चुके हैं स्वर को बहुत अच्छे से। हमारा स्वर से कैसा भी क्वेश्चन आएगा, मैंने सारे टीचिंग एग्जाम्स में जितने भी आए क्वेश्चन, सबसे अच्छी बात होती है UP TET हो या CTET हो या आगे टीचिंग एग्जाम्स दोगे, डी ट्रिपल एस बी का दोगे, यूपीपीआरटी दोगे या केवीएस का दोगे, कोई भी आप एग्जाम क्यों ना दे लेना बच्चे, सारे एग्जाम्स में एक खास बात होती है कि टीचिंग एग्जाम्स में क्वेश्चंस बहुत रिपीट होते हैं। केवीएस में पीआरटी का आ जाएगा, पीआरटी में पीजीटी का फंस जाएगा, पीजीटी में टीजीटी का आ जाएगा, ऐसे मिक्सअप बहुत चलता है। आप देखोगे हर क्वेश्चन रिपीटेड ही होता है कहीं ना कहीं। तो टीचिंग एग्जाम्स में ये नहीं कि मैंने UP TET का एग्जाम दूंगा तो सिर्फ मैं UP TET के क्वेश्चंस पे प्रैक्टिस करूं, नहीं, आप CTET के पे भी करिए, आप यूपी SUPER TET के पे भी करिए, आप केवीएस का पेपर भी देखिए उसमें जो हिंदी आई है, आप पीजीटी की हिंदी भी देखिए, आप टीजीटी की भी हिंदी देखिए। पीजीटी हिंदी तो अपने आप में थोड़ा डीप जा सकता है क्योंकि वहां हिंदी जिसका अपना सब्जेक्ट होता है तो वहां साहित्य थोड़ा ज्यादा आ जाता है बच्चों। ठीक है, तो हम सब कुछ कराएंगे आपको, हर एक बात और हर चीज बच्चों आपकी रिपीटेड आपको इसमें मिलेगी। मैं आपको बता रहा हूं, हिंदी का एक क्वेश्चन आप नया नहीं दिखा सकते अपने पेपर में, UP TET में। UP TET की बात कर रहा हूं, एक क्वेश्चन आप नया नहीं दिखा पाओगे कि सर ये नया क्वेश्चन किसी एग्जाम में नहीं आया, हर क्वेश्चन रिपीटेड मिलेगा, ये मैं दावे के साथ कह सकता हूं बच्चों। ठीक है, तो बड़ा लिमिटेड सा सिलेबस है। चलो तो बच्चों अब शुरुआत करता हूं। भूमिका बन गई है पढ़ने की, सारे लोग लाइव आ चुके हैं, नहीं आए हैं तो प्लीज एक बार शेयर कर दीजिए अगर आप कर सकते हैं तो। बेटा कल मैंने स्वर पढ़ाया था, आज मैं व्यंजन पढ़ाऊंगा, उच्चारण स्थान पढ़ाऊंगा। ठीक है, तो व्यंजन की बात करूं, वे वे वर्ण जो स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं, जो स्वरों की सहायता से, वर्ण क्या अक्षर कह सकते हो बच्चे, अक्षर कहिए तो ज्यादा अच्छा है। वे अक्षर जो स्वरों की सहायता से बोले जाते हों, सहायता से बोले जाते हैं।
क्या कहलाते हैं? व्यंजन कहलाते हैं, बोले जाते हैं। इसका एग्जाम्पल मैं आपको दे चुका हूं कल भी बेटा, कल भी मैं इसका एग्जाम्पल आपको दे चुका हूं कि बच्चों कि ऐसा कैसे हो सकता है सर, क्या सारे व्यंजन स्वरों की सहायता से बोले जाते हैं? हाँ बोलिए, क ख सब में ए का साउंड बाद में जरूर आएगा। तो जब ए का साउंड आ रहा है, अगर मैंने का का बोला, क्या बोला, तो बच्चे इसमें बाद में ए बोल रहा है, तो आप कहिए कि इस व्यंजन को बोलने में मुझे ए का सहारा लेना पड़ा। और ए क्या था? कल मैंने आपको बहुत अच्छे से ग्यारह स्वर पढ़ाए हैं, लेकिन वो बोलने के आधार पर सिर्फ दस ही थे, क्योंकि री को हटा देते हैं बच्चों। क्लियर है? बहुत सही। चलो ऐप पर कट दिया जिससे कोई अच्छा खोजने में प्रॉब्लम ना हो। चलो मैं उस पर भी विचार कर रहा हूं आगे कि ये वीडियोस ऐप पर मिल जाएं, आप लोग ये चाह रहे हैं। बेटा ऐप वाले ना खटिया खड़ी कर देंगे कि फ्री का मटेरियल क्यों दें हम ऐप पर, सर्वर उनका खर्च होता है उस पर। पर चलो देखूंगा बच्चों, जो भी कोशिश हो सकती है, ठीक है। चलिए, वे वर्ण जो स्वरों की सहायता से बोले जाते हों। अब बच्चे मैं बात करता हूं व्यंजन की। अब कौन-कौन से वो व्यंजन हैं जरा बात कर लेते हैं। व्यंजन कौन-कौन से हैं जरा बात कर लेते हैं बच्चों, ठीक है। हम सारे व्यंजनों को अब लाइन से जानेंगे बच्चे। पहले मैं 25 व्यंजन लिखता हूं जिसको हम बोलते हैं स्पर्श व्यंजन। स्पर्श व्यंजन की आपकी पांच लाइन बनती हैं। याद रखिएगा कि ऐसे भी क्वेश्चन आया है कि स्पर्श व्यंजन कितनी पंक्तियों में लिखे जाते हैं। याद रखना कितनी पंक्तियों में, पांच पंक्तियों में। पंक्तियां मैं आपको बना दे सकता हूं बच्चे, दे रहा हूं। जैसे अगर मैं देखूं बच्चों कचट तप, सबसे अच्छा तरीका है इनको लिखने का, अगर आपको नहीं आता है तो आप कचट तप याद रख लीजिए। क्या? कचट तप। जब आप कभी भी लिखते हैं ना बच्चे तो हलंत जरूर लिखते हैं, अगर व्यंजन लिखते हैं तो, तो क वर्ग, ठीक है, इसको वर्ग ही मान लेते हैं बच्चों। च वर्ग, पहले पहले वर्ण को हर पंक, जो एक पहला कॉलम है उसके पहले वर्ण को, यानी हर पंक्ति का पहला वर्ण है, ये पूरी पंक्ति आएगी उसका पहला वर्ण, पूरी पंक्ति पहला वर्ण, उस पहले वर्ण को वर्ग के नाम से बोल दिया जाता है कि ये ट वर्ग है, ये त वर्ग है और ये प वर्ग है। ठीक है बच्चों, तो अब अब मैं बोलूंगा इस वर्ग में अगर मैं अंदर की बातें लिखूं तो बच्चों आपको पता होना चाहिए क्या वर्ग में पहला वर्ण तो का ही होगा, फिर ख, फिर ग, फिर घ और फिर अंगा। ठीक है बच्चों, फिर अगर और च वर्ग में लिखूं तो पहला तो च ही होगा, च, छ, ज, झ और इया, इया ऐसे बनता है। ठीक है, टा वर्ग में देखूं टा, ठा, डा, ढा, अणा। ठीक है बच्चों, अब बच्चों साथ में ये भी यही मैं लिख देता हूं कि ये जो है कई बार आप डा ऐसे भी देखते होंगे कि जिसके नीचे बिंदी आती है, और कई बार ढा भी ऐसे देखते होंगे जिसके नीचे बिंदी आती है। इन दोनों वर्णों को साथ में ही लिख लेना, डा और ढा, ये दोनों उत्क्षिप्त व्यंजन बोले जाते हैं। उत्क्षिप्त व्यंजन, उत्क्षिप्त व्यंजन, ये आप कहीं नोट कर देना साथ में। उत्क्षिप्त व्यंजन का मतलब, अब बच्चे इनकी सबसे खास बात है कि कोई भी शब्द लिखो आप हिंदी का, कभी इनसे शुरू नहीं होगा। ये क्वेश्चन भी बन चुका है एग्जाम में कि कौन से व्यंजनों से, कौन से व्यंजनों से कभी भी कोई कोई शब्द शुरू नहीं होता है। तो आपका ऑप्शन था स्पर्श व्यंजन, अंतस्थ व्यंजन, बच्चे इस तरह से ऑप्शन, और एक उत्क्षिप्त व्यंजन। तो आप उत्तर क्या करेंगे? उत्क्षिप्त व्यंजन। बहुत बढ़िया। अब बच्चे इस वर्ग को लिखवाइए मेरे साथ, क्या आप बोल सकते हैं बताइए बेटा? ये तो रटना पड़ेगा आपको, अगर आप ये रटे बिना हिंदी सीखना चाहते हैं तो थोड़ी सी दिक्कत है बच्चों, है ना। तो ता, था, दा, धा, ना। ठीक है बच्चों, अगर आप UP TET पहली बार देने जा रहे हैं, देखिए अगर आपने पहले लैंग्वेज चुन रखे हैं तो वो अलग बात है, लेकिन अगर आप UP TET पहली बार देने जा रहे हैं तो मैं आपको विश्वास दिलाता हूं कि आप कंफ्यूज होंगे, दो लैंग्वेज चुननी पड़ती हैं। या एक हिंदी कंपलसरी लैंग्वेज है, आ, ओ सॉरी, हाँ हिंदी कंपलसरी लैंग्वेज है, अब इंग्लिश ऑप्शनल है, आपकी संस्कृत ऑप्शन है, उर्दू ऑप्शन, इनमें से कोई सी भी आप चुन सकते हैं जो आपका मन करे। अगर आप बेटा यहाँ पर बच्चे दो भाषाओं में बहुत कंफ्यूज होते हैं, सर हम इंग्लिश चुने या संस्कृत। बेटा अगर आप अब तक डिसाइड नहीं कर पाए हो कि हम क्या चुने और दोनों ही भाषाएं आपको बहुत कम आती हैं या ना के बराबर आती है, तो मैं आपसे इतना विश्वास दिलाता हूं कि आप इंग्लिश चुन लीजिए। मैं हंड्रेड परसेंट कह रहा हूं कि आप SUPER TET हो या टेट हो, इंग्लिश चुन के कभी पछताएंगे नहीं, क्योंकि आप हमसे जुड़े हुए होंगे। और बच्चों ये गारंटी है कि मैं आपको इंग्लिश में इतने बेहतरीन मैंने आपको टीचर दिए हैं, आप एक क्लास ले लोगे उनके फैन बन जाओगे। बेटा इतने क्वालिफाइड, इतने वेल एजुकेटेड टीचर हैं, इंग्लिश की क्लास में से एक क्वेश्चन बाहर निकल जाए तो बता देना बच्चों, ठीक है। लेकिन संस्कृत का क्या है बच्चों, यूपी के बच्चे ज्यादातर संस्कृत प्रीफर करते हैं। एक तो संस्कृत आगे कहीं काम नहीं आती है और संस्कृत का आगे कोई यूज भी नहीं है। हालांकि वाणी देववाणी है वो, कोई दिक्कत नहीं, आप सीखो अगर आपका इंटरेस्ट है तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन बच्चों मैं आपसे कहता हूं, अगर अभी तक डिसाइड नहीं किया है तो इंग्लिश डिसाइड कर लेना। अगर आपको संस्कृत भी बिल्कुल नहीं आती तो भी इंग्लिश डिसाइड कर लेना। लेकिन अगर आप संस्कृत से पेपर दे चुके हो और मैं 10-12 पहले भी सही कर देता था तो आप जा सकते हो संस्कृत के साथ। ठीक है बच्चों, तो संस्कृत के लिए बहुत सारे बच्चे डिमांड कर रहे हैं, बेटा संस्कृत के टीचर की खोज चल रही है, जैसे ही खोज पूरी हो जाएगी अगले दिन यहां नजर आ जाएंगे। ठीक है, और कोई बात हो तो बताओ। CTET हो या UP TET हो, इंग्लिश में बेटा आपको निराशा हाथ नहीं मिलेगी, इतना मैं कह सकता हूं। सर सीडीपी समझ में नहीं आ रही, बेटा सीडीपी और पेडागोजी दो ऐसे सब्जेक्ट हैं जो थोड़े देर से समझ में आएंगे क्योंकि बड़े ही बोरिंग सब्जेक्ट होते हैं, लेकिन टीचर इस तरह से पढ़ा रही हैं कि आपका उनमें भी इंटरेस्ट पैदा हो सके। लेकिन इतना बता रहा हूं बच्चों, जो सब्जेक्ट जितना मुश्किल होता है ना उसका क्वेश्चन उतना ही कम गहराई से पूछा जाता है, अर्थात उतना ही आसान पूछा जाता है। इसलिए अगर आपको कम भी समझ में आ रही है ना फिर भी आपको पढ़ना है, और फिर भी आप ये कहोगे कि सर ये तो मेरे क्वेश्चन सही हो रहे हैं, सारे पढ़े हुए मिल रहे हैं। यही खास बात है सीडीपी में कि सब कुछ पढ़ाया हुआ मिल जाता है। ठीक है, एक बार इंटरेस्ट पैदा कर लो आप, सीडीओपी और पेडागोजी में आपको पढ़ा हुआ ही मिलेगा बच्चों। ठीक है, चलिए आगे अगर मैं प वर्ग की बात करूं, अगर प वर्ग की बात करूं बच्चों तो आपको ये भी आता, ये बच्चा वर्ण बोलते हैं इनको, पा फा बा भा मा। ठीक है, इनको क्या बोलते हैं बच्चों? बच्चा, बच्चा वर्ण। बच्चा वर्ण क्यों बोलेंगे इनको, बालक वर्ण क्यों बोलेंगे बच्चों? क्योंकि ये जब भी कोई छोटा बच्चा होता है और सबसे पहले कोई वर्ड बोलना सीखता है तो उसको हम, उसको हम यही बोलते हैं कि भैया पा बोल रहा, पापा बोल रहा है बच्चा, ठीक है, बाबा बोल रहा है बच्चा। तो बेटा वो पहले होठ मिलाने सीखता है, उसके बाद अपनी जीभ को घुमाना सीखता है। जीभ घुमाने से जो वर्ण बोले जाते हैं उनको हम स्पर्श व्यंजन कहते हैं, स्पर्श व्यंजन कहते हैं। जीभ जिस जिस हिस्से पर टच करेगी, जीभ दांत पर टच करेगी तो दंतव्य व्यंजन बन जाएगा। जीभ बेटा, जीभ अगर तालु को टच करेगी तो तालव्य व्यंजन बन जाएगा, और जीभ मूर्धन्य, मूर्धा को टच करेगी तो मूर्धन्य व्यंजन बन जाएगा। अर्थात ये सारे स्पर्श व्यंजन होते हैं। तो स्पर्श व्यंजन की परिभाषा क्या हो गई? जो वर्ण जीभ जहां भी मुंह में हमारे कहीं भी स्पर्श करती है तो जिन हिस्सों को स्पर्श करती है उसको उसी वर्ण के नाम से जाना जाता है। ठीक है बच्चों, तो वही स्पर्श है, स्पर्शी व्यंजन यानी जीभ के स्पर्श से बोले गए व्यंजन, वो स्पर्शी व्यंजन कहलाते हैं। अगर बच्चों मैं बात करूं कि ये पहला वर्ग है, इसको हम दूसरा वर्ग बोलते हैं, इसको हम तीसरा वर्ग बोलते हैं, इसको हम चौथा वर्ग बोलते हैं, इसको हम पांचवा वर्ग या पंचम वर्ग बोलते हैं। इन पंचम वर्ग को यानी ये पूरा जो वर्ग है ना बच्चों, कौन सा वर्ग? पूरा वर्ग जो है यहां से लेकर के यहां से लेकर के ये जो पूरा वर्ग है, इस पंचमा अक्षर को, पंचमा अक्षर को हम नासिक्य, नासिक्य वर्ण भी बोलते हैं। क्या? नासिक्य वर्ण या, या करके अनुनासिक, अनुनासिक, अनुनासिक वर्ण बोलते हैं। ठीक है बच्चों, अनुनासिक व्यंजन, नासिक्य व्यंजन या वर्ण व्यंजन। ठीक है बच्चों, तो इनको हम, इनको हम अनुनासिक या नासिक के क्या होते हैं? नासिक के लग रहा है ना नाक से, तो बच्चों वही नाक से, तो नाक से इनको बोला जाता है। जिनको बोलने में ज्यादा चीजें नाक से निकले, समझ जाइए वो आपके वो पंचमा अक्षर में ही है सारे, उन्हीं को इसलिए नासिक्य कहते हैं। जैसे, जैसे इसको बोल के देखो, ये अंगा, अंगा, तो ऐसे लग रहा है जैसे नाक में कर गया हो वर्ण। बेटा ये देखूं तो ये इया है, इया, ठीक है, इया नाक में कर जा रहा है, अणा अणा। बेटा मुंह का कम यूज, नाक का ज्यादा। नाक बंद करके बोल के देखो, आपको पता लग जाए कैसे बोलेंगे। नाक के बिना बोल नहीं सकते ये, ठीक है। और ये ना, ये माँ, ठीक है बच्चों, ये जो वर्ण है ये सब नासिक्य हैं। बहुत सही। क्या यहां तक सारी पोजीशन क्लियर हो गई आपको? ट वर्ग मैं आपसे लिखवाऊंगा बेटा, अगर ट वर्ग लिखवाऊंगा तो आपको एकदम से याद आएगा टा ठा डा ढा ना, ऐसे याद आना चाहिए तुरंत। अगर मैं तय वर्ग बोलूं तो ता था दा धा ना, बेटा ऐसे याद होने चाहिए, क्योंकि ऐसे याद करोगे तो आपके उच्चारण स्थान बिल्कुल टिप्स पर होंगे और हर चीज आप बहुत आसानी से बता पाओगे। अगर मैं बच्चों और आगे चलूं तो और आगे, मुझे आज ये वर्णमाला खत्म करना है बच्चा, बिल्कुल खत्म कर दूंगा मैं, आपका साथ चाहिए बस। अगर मैं आगे बोलूं बच्चों तो ये मैंने लिखे हैं क्या? स्पर्श व्यंजन। इससे अगली लाइन में लिखता हूं मैं अंतस्थ व्यंजन। क्या? अंतस्थ व्यंजन। अगर मैं अंत, बेटा कल संधि चलेगी आपकी, क्या कल संधि की क्लास होगी? बहुत सही। SUPER TET का भी तैयारी करवाइए सर प्लीज। बेटा मैं SUPER TET वालों से बोलना चाहूंगा कि देखिए शैक्षण कौशल, शैक्षिक कौशल जो चल रहा है दस नंबर का आएगा, पेडागोजी है वो पढ़ना, वहां भी यही सब चीजें पढ़ेंगी। तो पेडागोजी पढ़िए आप, सीडीपी पढ़िए आप, हिंदी पढ़िए मेरे साथ, आप इंग्लिश पढ़िए इंग्लिश टीचर के साथ, आप मैथ्स पढ़िए। अगर आप हमारे साथ ये क्लासेस कर रहे हैं, कुछ क्लासेस और अलग हैं, पहले इनसे अपनी टेंशन खत्म कर लीजिए, क्योंकि अगर आपने टेट भी पास किया होगा तो वो बहुत पहले किया होगा, अब भूल चुके होगे उन चीजों को, तो पहले इन चीजों को नया कर लीजिए, जब हम इसके बाद शुरू करेंगे ना बच्चों, या मैं बीच में भी शुरू कर सकता हूं, तो मैं SUPER TET के लिए बहुत जल्द क्लासेस लेके आऊंगा। हो सकता है स्पेशली बिल्कुल अलग लेके आऊं, तो बच्चों बहुत मजा आएगा आपको। ये क्लासेस सीडीपी पेडागॉजी तो उससे अलग कुछ होती ही नहीं है बच्चों, इतनी गहराई से हम लोग पढ़ाएंगे। हिंदी में कहीं भी कोई क्वेश्चन छूट जाए तो मुझे बता देना। तो बेटा SUPER TET के क्या मैं 10 क्लास और शुरू कर दूं, क्या आप पढ़ पाओगे? नहीं, तब भी दो पार्ट में पढ़ो तो बेहतरीन है। 5-6 सब्जेक्ट अब तैयार कर लो, 5-6 सब्जेक्ट बाद में कर लेना, टोटल 12 सब्जेक्ट हैं। आपको ऐसे लगेगा 10-12 सब्जेक्ट हैं, इतने इजीली इतने अच्छे तरीके से कभी नहीं हो पाएंगे क्योंकि अभी टाइम है। ये मत चिल्लाओ SUPER TET SUPER TET, भाई सब SUPER TET है ये, ठीक है। चलो SUPER TET के लिए फुल फोकस रहेगा, चिंता बिल्कुल नहीं। मैं तब भी एकदम शुरुआत से शुरू कर दूंगा, कोई चिंता नहीं है। लेकिन अब मजबूत तो हो जाओ आप पहले इसमें, बात तो इतनी सी कह रहा हूं बस आपसे। अब अंतस्थ व्यंजन की बात करूं तो बेटा अंतस्थ व्यंजन कौन से होते हैं? अंतस्थ व्यंजन होते हैं, देखिए बच्चे, आप यहां पर 4 अंतस्थ व्यंजन लिखेंगे, ये, रे, ले, व। ठीक है बच्चों, ये 4 अंतस्थ व्यंजन होते हैं। अभी अंतस्थ व्यंजन में एक खास बात होती है वो भी बताऊंगा, लेकिन उससे पहले आपको बता दूं ऊष्मीय व्यंजन भी होते हैं, ऊष्मीय व्यंजन भी होते हैं। अंतस्थ व्यंजन किस लिए? जो अंदर से बोले जाएं, जिनमें बहुत जोर लगाना पड़े बोलने में, उनको अंतस्थ व्यंजन कहते हैं। अब ऊष्मीय व्यंजन सुन लो बेटा, क्रम है इनको लिखने का। सबसे पहले कौन सी से आती है? ये वाली, फिर दूसरे नंबर पे ये लिखी जाती है। ठीक है बच्चों, ये तालव्य से होती है, ये मूर्धन्य से होती है, और ये कौन सी से होती है बच्चा? ये कौन सी से होती है? कोई बताएगा कौन सी से होती है? दंतव्य होती है। अभी याद करवा दूंगा सारी को, चिंता मत करो, एक एक पॉइंट याद होगा। ये बेटा ये 4 ऊष्मीय व्यंजन है, 4 अंतस्थ व्यंजन है। इनको ऊष्मीय किस लिए कहा गया है? ऊष्मीय इसलिए कहा गया है कि इनको बोलते टाइम हमारे मुख से ऊष्मा निकलती है। ऊष्मा क्या होता है बेटा? जो ऊष्मीय व्यंजन है ना, जो ऊष्मीय व्यंजन है उनको हम संघर्षी व्यंजन भी कहते हैं। संघर्षी बेटा संघर्ष करके आते हैं सारे व्यंजन, यानी बेटा इनको क्या बोलते हैं कि जब भी हम मुख से बोलें तो हमारे मुख से गर्म हवा निकलती है। बेटा गर्म हवा कब निकलेगी, गर्म चीज कब बनेगी? हथेलियों को रगड़ूं तो गरम बनेगी, है ना। कोई भी चीज गरम कब होती है? जब उसके साथ संघर्ष हुआ हो। संघर्ष हो रहा, देखो दोनों हथेलियां आपस में संघर्ष कर रही हैं, तो ऐसे जब हम इनको बोलते हैं ना तो हमारी आंत संघर्ष कर रही होती है, तभी तो गर्म हवा निकलती है ना बच्चों, इसलिए इसको संघर्षी व्यंजन भी बोलते हैं। क्या आपको याद हो गया संघर्षी व्यंजन? संघर्षी व्यंजन क्या होता है, क्या आपको याद हो गया बच्चों? बहुत बढ़िया से याद हो गया होगा। तो ये सारे संघर्षी बोल के देखो, है एकदम ऐसी हवा आएगी गरम, अरे गरम मेरे अंदर क्या हीटर लग गया, ऐसे लगेगी आपको। ठीक है बच्चों, तो ये ये रेले वे के बारे में और थोड़ा सा जान लीजिए बच्चों, बहुत मजा आएगा। जैसे मैं इन दोनों को बोलूं फर्स्ट और लास्ट, ये और वे को बोलूं बच्चों, तो इनको मैं अर्धस्वर बोलता हूं। कहीं लिख दीजिए, ये और वे हमारे अर्धस्वर हैं, अर्धस्वर, इनको अर्धस्वर। बेटा ये व्यंजन तो है ही, लेकिन इनको अर्धस्वर की गिनती में रखा गया है। क्यों रखा गया है अर्धस्वर की गिनती में? क्योंकि ये स्वरों के स्थान पर यूज हो जाते हैं कहीं कहीं। आप कहोगे सर कहां पर? बेटा मैं अगर बोलूं तो मैं अगर आपको दिखाऊं तो बहुत सारी जगह हैं। कौआ, बेटा अब जैसे मैं बोलूं कुआ, कुआ आपने देखा होगा, ठीक है। तो अब मैं देखूं बच्चों तो कौवा, कौवा को हम कौवा लिख सकते हैं, कुआ को हम कुआ लिख देते हैं कई बार, कुआ, है ना बच्चों। तो यहां पर हमने देखा ए के स्थान पे वे आ गया, ए के स्थान पर वे आ गया। तो ये जो वे है ये स्वर के स्थान पे भी यूज हो जाता है कि नहीं, इसलिए ही तो इसको बोलते हैं कि भैया ये स्वर का भी काम कर देता है। क्या वे? ये तो अभी वे का खेल देखा है, अभी ये का तो देखा ही नहीं। सर ये का भी दिखा दो। बेटा अगर मैं यहां पर लिख दूं महिलाएं, महिलाएं, इसको अगर मैं चाहूं तो एक स्वर से रिप्लेस कर सकता हूं। और आपने ये भी लिखा देखा होगा कि ये दोनों ही करेक्ट हैं बच्चों, कोई ये नहीं कह सकता ये वाला ज्यादा करेक्ट है या ये वाला। महिलाएं दोनों बिल्कुल सही लिखे हुए हैं बच्चों। आपने देखा होगा कई बार आपने ये देखा होगा लिए को ऐसे भी लिख देते हैं, ऐसे लिए, ठीक है, और ऐसे भी देखा होगा लिए। तो आपने देखा ये की साथ ए आ गया, ये की जगह ए आ गया। तो कितनी जगह आपने देखा ना बच्चों, कितने आराम से आप कह सकते हो कि भैया ये और वे दोनों ही स्वरों के स्थान पर, क्योंकि ये क्या था, स्वर था, स्वर तो कल ही पढ़ाए हैं, तो स्वर के स्थान पर दोनों व्यंजन यूज हो जाते हैं, इसलिए हम इनको क्या बोलते हैं, अर्ध स्वर बोल देते हैं। अब बच्चों ये जो दो है, देखिए अंतस्थ व्यंजनों में अपनी एक खास बात होती है। जैसे ये दोनों, इन दोनों को तो मैंने बता दिया अर्धस्वर हैं। अब इन दोनों में भी खास बात क्या होती है बच्चों, ये वाला जो रे है इसको हम बोलते हैं कि बच्चों ये क्या बोला जाता है, इसको हम बोलते हैं लुंठित या प्रकंपित व्यंजन। लुंठित या प्रकंपित व्यंजन। बच्चे लिखना लुंठित, लुंठित या प्रकंपित व्यंजन, प्रकंपित व्यंजन, व्यंजन भी लिख देना बच्चों। तो ये रे का बच्चे लुंठित या प्रकंपित व्यंजन। अगर मैं बच्चों और किसको देखता हूं, क्या और रह गया, ये लुंठित और प्रकंपित क्यों बोला जाता है सर? अगर देखिए बेटा वैसे ही लुंठ सा तो ये हो ही रहा है, ये रहा घुंडी उंडी खा के, है ना, लुंठित सा तो हो ही रहा है, कुंचित सा, एक जगह इकट्ठा सा, ठीक है कोई बात नहीं, नहीं समझ में आया तो मैं आपको बताता हूं, प्रकंपित के हिसाब से समझ सकते हो कि जब हम इसको बोलते हैं तो हमारी जीभ कंपन सा कर रही होती है, कंपन, प्रकंपित, कंपन, कंपन से ही वर्ड बना है प्रकंपित। तो बच्चों अगर मैं रे को देखूं, रे रे बोल के देखो, रे, आपकी जीभ कंपन करने लगती है, इसलिए हम इसको प्रकंपित व्यंजन बोल सकते हैं। अब बच्चों अगर हम लय को बोलकर देखें तो लय को बोलते हैं पार्श्विक। क्या? पार्श्विक व्यंजन। पार्श्विक व्यंजन क्यों बोलते हैं बच्चों इसको? पार्श्व माने होता है पीठ, पीठ का पर्यायवाची है पार्श्व। पीठ मतलब पीछे, हर किसी के बैक, हिंदी अंग्रेजी में नहीं बोलते बैक, बैक मतलब पीछे। अब बच्चों ये क्या है, लय को हम फिर पीछे क्यों बोलते हैं बेटा? लय को इसलिए बोलते हैं, एक बार बोल के देखो, लय लय, सारी चीज जीभ पर निर्भर कर रही है, स्पर्श व्यंजन क्योंकि जीभ स्पर्श करती है। बेटा इसको भी जैसे लय बोलोगे, लय बोल के देखो लय, तो आपकी जो जीभ का पिछला हिस्सा है ना वो दांतों से टकराता है, लय लय जैसे ऐसे टकराता है ऊपर जाके, तो जीभ के पिछले हिस्से से बोला जाता है, ये बैक साइड से, इसलिए इसको पार्श्विक व्यंजन कहते हैं। समझ में आ गया बच्चों? हाँ, अब कोई बच्चा कह रहा है सर आगत व्यंजन भी तो होते हैं। बेटा अभी तो संयुक्त व्यंजन भी होते हैं, आगत भी होते हैं, मैं अभी बताऊंगा आगत भी, ठीक है। अब मैं आपसे संयुक्त व्यंजन की भी बात कर लेता हूं। तो बच्चे संयुक्त व्यंजन कैसे याद रखने हमें, संयुक्त व्यंजन, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है। अब बच्चों इनको भी याद रख लेना, छत्रज्ञ, छत्रज्ञ और श्रय, लास्ट में श्रय। तो ये चार होते हैं संयुक्त व्यंजन। संयुक्त व्यंजन का मतलब क्या होगा बच्चों कि ये दो चीजों के संयोग से बने होंगे, दो वर्णों के संयोग से बने होंगे। बच्चों अगर क्लास अच्छी लग रही है तो लाइक कर दीजिए। एक बच्चा कह रहा है, नेहा चौधरी कह रही है सर क्लियर नहीं दिख रहा, ऐसा तो हो ही नहीं सकता सर, दिखता नहीं कैसे, मैं तो बहुत साफ साफ बोर्ड पे लिख रहा हूं और ये कलर भी बहुत प्यारा है, ठीक है, इस पे वर्ड भी बहुत अच्छा आता है, ठीक है। आप थोड़ी सी क्वालिटी बढ़ा लीजिए वीडियो की, है तो आपको बहुत अच्छा दिखेगा। बहुत सही बच्चों, देखिए आप बहुत सारे अच्छे कमेंट कर रहे हो, सर मौज कर दी, सर बहुत मस्त पढ़ा। बेटा मैं ना शर्माता हूँ अपने अच्छे कमेंट पढ़ने में, इसलिए जो अच्छा पढ़ते हो मैं उसको नहीं पढ़ता, जो खराब लिखते हो ना या जो मेरे मुझे बुराई दिखती है मैं उसको पहले पढ़ता हूँ, ठीक है, ताकि मैं आपकी समस्या का सॉल्यूशन कुछ बता सकूं। बहुत सही। देखिए क्षत्रज्ञ ये जो है, ये जो बच्चे हम इसको कह सकते हैं कि ये किस किस से मिलके बना है, ये किससे मिलके, ये किससे मिलके। तो बच्चों जब संयुक्त है तो दो से मिलके बना होगा, याद रखना पहला वाले में हलंत होगा, दूसरे वाले में हलंत नहीं होगा। क्या प्लस है, ये पूरा ये आधा। अगर मैं इसकी बात करूं तो तय आधा और रे पूरा। बेटा त्रय, ये तो साफ ही पता था कि इसमें त्रय, देखिए इसमें कोई नहीं कह सकता रे पूरा होता, और मैंने कल ही बता दिया था जब भी ऐसे रे लगेगा वो पूरा ही होगा। आधा रे होता है हमेशा ऊपर, जैसे वर्ग में चढ़ता है, कर्म में चढ़ता है, धर्म में चढ़ता है, वो वाला रे होता है आधा रे। ठीक है बच्चों, बहुत सही। और अगर मैं इसको देखूं तो बेटा इसमें जय आधा और इया पूरा, ठीक है, इया से भी बनता है, देख लो। और ये जो है बच्चे श्रेय, अब श्रेय इसमें पता है तो स जरूर होगा, लेकिन स कौन सा बेटा, स सलजम वाला स होता है, और ये आधा, पहले अक्षर सब में आधे आधे होंगे, ये याद रखेंगे आप। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही मस्त। सर पेडागॉजी बिल्कुल भी समझ नहीं आ रही है, शिखा यादव बोल रही हैं। बच्चों पेडागॉजी थोड़ा सा मुश्किल, बेटा लड़कियों को तो जल्दी समझ में आती है पेडागॉजी, क्योंकि वो एक प्रकार से लैंग्वेज है, वो क्या है, शिक्षण कौशल है। बच्चों आप खुद एक बात सोच के देखिए, अगर मैं UP TET में बात करूं तो मैथ्स में पेडागॉजी के चार से पांच क्वेश्चन होंगे, बस पच्चीस क्वेश्चन जो दीपक सर पढ़ा रहे हैं सुबह उस क्लास से होंगे, लेकिन छोड़ा नहीं जा सकता क्योंकि CTET में पंद्रह मार्क्स की है और अगर आप SUPER TET दोगे तो दस मार्क की पेडागॉजी है। बच्चों पेडागॉजी को हम अगर पढ़े ना, वो है शिक्षण कौशल, यानी शिक्षा, शिक्षण देने के तरीके, बच्चों तक शिक्षा पहुंचाने का तरीका क्या होता है, वो है वो। अब बच्चों उसको तो थोड़ा थ्योरेटिकल तो रहेगा ही नहीं, तो उसको प्रैक्टिकली सोचिएगा। कैसे सोचना है, अच्छा मतलब अगर हम ऐसे पढ़ाएं तो बच्चा जल्दी सीखेगा। तो बेटा उससे, उसमें क्या होगा कि आपको बच्चे के भी गुण जानने पड़ेंगे। जैसे मैं पढ़ा रहा हूं तो मैं शिक्षण कौशल में तभी अच्छा हो सकता हूं जब मैं आपके मन के डाउट पकड़ सकूं, क्योंकि साठ मार्क्स है किसमें, आपको भी पता है CTET में बच्चों बहुत इंपॉर्टेंट, छोड़ नहीं सकते, ठीक है। अब बच्चों मैं ये कहना चाह रहा हूं कि अगर मुझे ये ही नहीं पता होगा कि मैं बहुत होशियार हूं अपने आप में, लेकिन मेरे अंदर अगर शिक्षण कौशल नहीं है ना, तो बेटा मैं अच्छा टीचर कभी साबित ही नहीं हो सकता। तो शिक्षण कौशल में मुझे आपका अंदाजा जरूर होना चाहिए कि आप किस लेवल के बच्चे हो। मान लीजिए मेरी क्लास पे अभी 10 साल के बच्चों को बिठा दिया जाए ये ये ये, तो बेटा उनको तो कै कबूतर से ज्ञानी तक रट ले, वही बड़ी बात है। क्या मैं उनको कभी सिखा पाऊंगा स्पर्श व्यंजन या संयुक्त व्यंजन? तो क्या सब कुछ उनके ऊपर से नहीं जाएगा? फिर उनको मुझे नाच नाच कर कूद कूद कर पढ़ाना पड़ेगा ताकि अट्रैक्शन पैदा कर सकूं, ठीक है। तो एज भी उसमें डिसाइड होती है किस बच्चे को कैसे पढ़ाना है। तो वो सारी चीजें बेटा थोड़ा सा मेहनत उसमें करनी पड़ेगी कि आपको पढ़ाना सीखना है, और इसलिए तो ये टेस्ट हो रहे हैं कि आपको पढ़ाना आना चाहिए, ठीक है। तो पेडागॉजी पे थोड़े दिन बच्चों मेरे कहने से आप 8 से 10 दिन बहुत मेहनत से पढ़ो उस सब्जेक्ट को और पूरा मन लगा के। पहले ये मत बनाओ कि सर मैं मुझे समझ नहीं आ रहा, बेटा कोशिश तो करो और फिर आप देखोगे 10 दिन मन लगा लो, 11वें दिन आप खुद कह दोगे सर बहुत अच्छा मन लग गया। 10 दिन मेरे कहने से मैडम की क्लास पूरे मन से हर चीज रट दो और फिर कहना कि मेरा मन लगा या नहीं लगा, बेटा बहुत मजा आ जाएगा। ये मैं आपको पर्सनल एक्सपीरियंस अपना बता रहा हूं ताकि आपको, हाँ पूरी हिंदी कराऊंगा, ताकि आपको बेटा उस सब्जेक्ट से नफरत ना हो जाए। जिस सब्जेक्ट से जिस बच्चे को आज तक नफरत हुई है वो बच्चा हमेशा उसमें कमजोर रह गया है बच्चों। चलिए, तो संयुक्त व्यंजन मैंने आपको बता दिया है बच्चों क्या होता है, बहुत अच्छे से आप समझ पाए होंगे। अब बच्चों बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं सर आगत व्यंजन भी बता दो। बेटा आगत व्यंजन क्या होता है? दरअसल में मैंने कल आगत स्वर का भी जिक्र नहीं किया था, मैं यहां कर देता हूं कि आगत स्वर हमने एक माना है बच्चों। क्या माना है? एक। क्या होता है वो? अ। तो ये अ बनता कहां है? डॉक्टर, डॉक्टर, टॉफी, कॉफी। ये जो है अगर कोई पूछे ये क्या है तो बेटा ये स्वर है। क्या ये स्वर है? अ जो है, तो ये अ जो है स्वरों में रखा, क्योंकि ये मात्रा होती है। मात्रा को हम किस में लेते हैं? स्वरों में, ठीक है। तो ये कहां से आया? इंग्लिश से। तो बेटा ये हमारा शब्द कभी डॉक्टर था, था ही नहीं। हमारा क्या शब्द था? हमारा तो चिकित्सक शब्द था, वैद्य शब्द था। हम तो बेटा कभी डॉक्टर बोलते ही नहीं थे। ये तो अंग्रेजी को हिंदी ने अडॉप्ट कर लिया। अब हिंदी में अगर डॉक्टर लिखेंगे तो ऐसा लिखा जाएगा, अब ऐसा लिखा जाएगा तो हिंदी ने पूछा ये कहां से आया, हमने बोल दिया ये अंग्रेजी से हमने उधार ले लिया। तो बेटा इसलिए इसको आगत स्वर बोला गया। बहुत सही। अगर मैं देखूं बच्चों आगत व्यंजनों की बात करूं तो आगत व्यंजन हमारे ज्यादातर आपको फारसी से मिलेंगे। और बच्चों जो पहले क वर्ग है उसको आप पूरा लिख दीजिए, ये लिख दिया मैंने, ख ख ख ग, क ख ग, ये जिनमें नुक्ता लगा दिया है, बस ये इसको बोलते हैं नुक्ता, अगर एक बिंदी लगा दी है। इनको बोलने का क्या कोई और तरीका भी? हाँ बच्चों, और बता रहा हूं, ये पांच आप याद रख लीजिए व्यंजन है, आगत व्यंजन हमारे ज और फ। जैसे हम बोलते हैं ना बेटा जफर, एक बोल दिया जफर, जफर, थोड़ा सा झन्नाट के साथ जफर, ठीक है। तो वहां पर हम इसको थोड़ा सा वजनदार तरीके से बोलते हैं, ठीक है। तो अब जो फारसी भाषा है ना, जो अरबी भाषा है, उनमें इन वर्णों का यूज किया जाता है इस तरह से बोलने में, ठीक है। पानी लेके आना भाई थोड़ा सा। तो इनको हम आगत व्यंजन बोलते हैं बच्चों। उम्मीद है आप बहुत अच्छे से समझ गए होंगे कि आगत व्यंजन कौन से होने वाले हैं, ठीक है बच्चों। बहुत कुछ मैं आपको बता पाया। अब बच्चों मैं बात करता हूं, आपने सुना होगा, दो चीजें जरूर सुनी होंगी, एक सघोष और एक अघोष, एक अल्प प्राण एक महाप्राण। व्यंजनों को दो तरीके से बांटेंगे। पहला एक तरीका है उसको घोषत्व के आधार पर, दूसरा तरीका है प्राण वायु के आधार पर। तो बच्चा याद रखना कि घोषत्व के आधार पर, घोषत्व के आधार पर पर व्यंजन, व्यंजन के प्रकार, व्यंजन के प्रकार। जैसे कल हमने स्वर को तीन तरीके से बांटा था, चौथा भी था उत्पत्ति के आधार पर, ऊपर है ना, उत्पत्ति के आधार पर। तो हमने व्यंजनों को ऊपर भी बांट लिया, अंतस्थ स्पर्श, फिर वो किसके आधार पर है बेटा? वो जीभ के स्पर्श के आधार पर थे, ठीक है। तो वो तो हमने उस हिसाब से बांट दिया, या उनकी उत्पत्ति के आधार पर कह सकते हो। लेकिन अब किसके आधार पर कह रहा हूं मैं? घोषत्व के आधार पर। व्यंजन के प्रकार सिर्फ दो ही होते हैं बेटा, एक तो अघोष आपने बहुत बार सुना होगा और दूसरा होता है घोष। अब घोष को हम सघोष भी बोलते हैं, याद रखना। घोष और सघोष बिल्कुल एक ही बात होती है, सेम बात होती है बच्चों। अब आपको बेटा मैंने वर्ग सिखाए थे, अब वर्गों के आधार पर बात करूंगा कि घोष क्या होता है। बेटा घोष होता है हमारा स्वर घोष, यानी जो हमारी आवाज है, जो हमारी ध्वनि है, जिस ध्वनि में कोई भी, कोई भी बेटा, कोई भी हम कहते हैं ना एक प्रकार से, जिसमें आवाज, जिसमें घोष ना हो, जिसमें बहुत ज्यादा पैनी आवाज सी ना हो, वो अघोष है। और सघोष या घोष जिनमें बच्चा थोड़ा सा आवाज में दम सा नजर आता है आपको, तो वो आता है घोष में। अब मैं आपसे बोलूंगा कि इसमें मैं आपको देसी तरीके में पढ़ा रहा हूं, पैसे आवाज में दम सा आता है, बाकी इनको कोई पूछेगा नहीं अघोष क्या होता है। बेटा ये पूछेगा अघोष व्यंजन कौन से हैं, अघोष व्यंजन कौन सा नहीं है, सघोष व्यंजन कौन सा है, सघोष व्यंजन कौन सा नहीं है। कोई अघोष की परिभाषा नहीं पूछने वाला आपसे, ठीक है। चलिए, तो प्रैक्टिस सेट भी मिलेगा, लेकिन बच्चे वो तब अभी कुछ दिन रुक के मिलेगा, अभी कुछ कोर्स ही नहीं हुआ तो प्रैक्टिस सेट कैसे करवा दूं। तो पहला और बेटा दूसरा, मैंने आपको ऊपर पांच वर्ग दिए हैं ना, एक से पांच। बेटा आपको बस इस बात की गारंटी दे सकता हूं, मैं किसी की भी नहीं दूंगा, पर इस बात की गारंटी दे सकता हूं, चाहे आप चार हजार का कोर्स लेना है या पांच हजार का या आठ हजार का या दस हजार का, आपने अगर इस कोर्स से क्लास ली है तो आप हर उस बच्चे को टक्कर दे पाओगे, मैं कहूंगा उनसे बेहतरीन स्कोर कर पाओगे जिसने पैसे में देकर क्लासेस ली हैं, ठीक है। और ये गारंटी है बच्चों इस बात की। rojgar with ankit चैनल पहले से फेमस रहा है, अपने कंटेंट को अगर किसी से पैसा भी लिया है वो तो ना के बराबर ही लिया है बच्चों। आज तक कोई हजार से ऊपर का कोर्स ही नहीं बनाया बेटा, नौ सौ तक का भी नहीं बनाया, और बताओ, ठीक है। अभी एक साल हुआ है मैं इस शिक्षा के जगत में, और टीचिंग लाइन में तो अभी जस्ट दस दिन हुए हैं, पांच दिन हुए हैं बेटा। अब पता चलेगी टीचिंग वालों को भी, उनको भी जमीन पे आना ही पड़ेगा जो बहुत लंबा ऊंचा कोर्स बेचते हैं, ठीक है। और उनके क्योंकि टक्कर में अब हम खड़े हैं। चलो बच्चों, तो फर्स्ट और सेकंड, और अगर बोले बच्चों थर्ड, बस फ्री की चीज की वैल्यू नहीं करते बच्चे, बात इतनी सी है, अगर आपने इसकी वैल्यू समझ ली तो किसी भी पेड क्लास से बढ़िया बता दो, अगर नहीं तो लेके दिखा दो एक बार पेड कोर्स और पता लग जाएगी आपको कौन क्या पढ़ाता है। ले आना टक्कर पे बच्चों, first and second, third fourth और फिफ्थ। इसमें हम फर्स्ट सेकंड को रखते हैं, इसमें हम थर्ड फोर्थ फिफ्थ को रखते हैं। बच्चों ये फर्स्ट सेकंड क्या है, क्योंकि जो मैंने आपको चीजें ऊपर बताई थी आपको पता ही होंगी बच्चों। देखिए ये जो मैंने ऊपर आपको बताई थी कि फर्स्ट क्या है, देखिए जो फर्स्ट है इसमें पांचों आएंगे, सेकंड में ये पांचों, थर्ड में ये पांचों, फोर्थ में ये पांचों, फिफ्थ में ये पांचों। बात आ गई समझ में कि फर्स्ट सेकंड थर्ड मैं किसको बोल रहा हूं बच्चों। तो यहां पर आप समझ गए होंगे कि फर्स्ट सेकंड अघोष के लिए बोलते हैं और बाकी थर्ड फोर्थ फिफ्थ घोष के लिए बोलेंगे बच्चों। क्लियर है जी? बिल्कुल। यहां तक कोई दिक्कत किसी बच्चे को? क्या सारे स्पर्शी व्यंजनों को बांट दोगे आप? ये स्पर्शी को बांटा है अभी सिर्फ मैंने पांच वर्ग वालों को बांटा है, अभी तो अंतस्थ भी रह गया सर, अभी तो ऊष्मीय भी रह गया। अंतस्थ को किधर रखोगे बेटा? अंतस्थ चार होते हैं, या र ला व। तो बेटा इसको याद रखना कि या र ला व किधर जाएंगे, तो या र ला व आपके जाएंगे बेटा या र ला व।
ठीक है, ये घोष की तरफ जाते हैं, य, र, ल, व। और बच्चों अघोष में हम किसको रखेंगे? अघोष। देखिए जैसे से, से जितने तीन से हैं हमारे पास, यानी उनको हम ऊष्मीय व्यंजन या संघर्षी व्यंजन बोलते हैं। तीनों से और उसके साथ होता है, तो जो से से से, तो से को हम सघोष में ले लें, कितना आसान है, जबकि नहीं, उल्टा होता है। तो से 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 तीनों जो से जाती हैं, क्रम में लिखना से को, पहले ये वाली से, फिर ये वाली से, फिर ये वाली से, तीनों से घोष में जाएंगी और है इधर चला जाएगा। बच्चे टूट गए, अर्थात संघर्षी व्यंजन टूट गए, तीनों से तुम यहां जाओ, है बोला मैं इधर जाऊंगा, है बोला मैं उधर जाऊंगा, तो है उधर चला गया। अब बच्चे, अब अगर और बात करूं तो और किसकी बात करूंगा मैं? स्वरों की। तो स्वर किधर जाते हैं? तो बेटा स्वर सारे सघोष में होते हैं, सारे स्वर सघोष में होते हैं, हमने सबको तोड़ दिया। और बेटा जो संयुक्त है उनको नहीं बांटते, क्योंकि उनमें तो दो दो ध्वनि है, कोई उधर रह जाएगा कोई उधर रह जाएगा, इसलिए संयुक्त को इसमें नहीं बांटते। तो टोटल अगर अघोष की बात करूं तो पांच ये रहे, पांच ये रहे, पांच और पांच दस और तीन तेरह। अगर कोई आपसे अघोष पूछे, हालांकि ये गिनती कभी नहीं पूछी जाती, तो अघोष तेरह होते हैं। बहुत बढ़िया। और बच्चे अगर मैं देखूं पंद्रह, चार उन्नीस और एक बीस, बीस बेटा ये आपके व्यंजनों की बात कर रहा हूं, तेरह व्यंजन बीस, टोटल तैतीस ही व्यंजन होते हैं, आपको भी पता है। अब बच्चों आप क्यों सर उत्क्षिप्त को किधर लेंगे, डे और ढ को किधर लेंगे? कोई अगर बच्चे के मन में ये बात हो उत्क्षिप्त वाले, वो तो आ गए बच्चों। देखिए ये कौन सा वर्ग है, मैंने आपको बताया था ये कौन सा वर्ग है, बस मुझे इतना बताइए कि ये कौन से वर्ग में आते हैं। ट वर्ग में आते हैं, तो टा, ठा, डा, डा ये वाला होता है और ढा ये वाला होता है, उन्हीं के साथ जिसमें ये आएंगे उसी में आएंगे। तो बेटा फर्स्ट, सेकंड, ये थर्ड और फोर्थ हैं, तो थर्ड फोर्थ ये रहा, तो उत्क्षिप्त व्यंजन दोनों इसी में आएंगे, अर्थात घोष के अंदर आ जाएंगे। कितने बढ़िया तरीके से मैंने आपको ये बात बता दी। अगर कोई उत्क्षिप्त भी पूछेगा तो इनमें ही आएंगे। फिर तो सर उत्क्षिप्त ज्यादा हो जाएंगे, बेटा इनको ना थोड़ा नेग्लेक्ट करके चलते हैं, इसलिए इनकी कभी संख्या नहीं पूछी जाती है। उत्क्षिप्त को जोड़ देंगे तो बाईस हो जाएंगे व्यंजन व्यंजन, और उत्क्षिप्त को ना जोड़ूं तो बीस हो जाएंगे। अब बच्चे स्वर, स्वर भी इसमें आते हैं। स्वर कितने होते हैं? स्वर बेटा दस होते हैं। अगर मैं इसको बोलने के आधार पर देखूं तो दस और लिखने के आधार पर ग्यारह, रे तो पहले ही दे दिया है तो हम दस में ही काउंट करेंगे। तो बीस और दस एक प्रकार से तीस भी कह सकते हो, इनको मिला दो तो बत्तीस भी कह सकते हो। इसलिए कभी संख्या नहीं पूछी जाती। कारण बता दिया बच्चे आपको सारा, क्या अब आपको पूरा क्लियर हो गया? अघोष सघोष क्या आपने आप लिख सकते हो, आप बहुत बढ़िया तरीके से आप लिख दोगे, मुझे पूरी उम्मीद है। अब बच्चे मैं दूसरा प्रकार बांटता हूं। अब मैं आपको बोलूंगा प्राण वायु के आधार पर। क्या? प्राण वायु के आधार पर, प्राण वायु के आधार पर। अब क्या करूंगा इस पर? इस पर करूंगा प्राण वायु के आधार पर व्यंजन के प्रकार, व्यंजन के प्रकार। बेटा व्यंजन कितने प्रकार का होता है प्राणवायु के आधार पर? तो बेटा दो ही तरीके का होता है, दो ही प्रकार का होता है, एक अल्प प्राण, एक महाप्राण। अल्प प्राण और एक महाप्राण। महाप्राण बेटा अब इसको कैसे बांटे सर? तो बेटा अल्प प्राण में जो आएंगे तो अल्प प्राण में हम लेंगे फर्स्ट थर्ड, इसमें एक एक छोड़ के सेकंड छोड़ दिया आपके फोर्थ छोड़ देंगे, फर्स्ट थर्ड फोर्थ ये अल्प प्राण होंगे और बाकी जो बचे वो महाप्राण होंगे। बेटा महाप्राण किनको बोलते हैं और अल्प प्राण किसको बोलते हैं? अल्प प्राण उसको कहते हैं जिनमें अल्प आयु, अल्प वायु निकले हमारे शरीर से, प्राण वायु अल्प निकले। अर्थात देखो इन वर्णों को बोलोगे तो बड़े प्राण निकलेंगे, बोलने में बड़ा जोर पड़ेगा, और इनको बोलोगे बड़े आराम से बोल दोगे। जैसे अगर मैं इनको बोलूं ना तो जैसे क ग और अंगा, ठीक है, लेकिन मैं जब इसको बोलूंगा खा घा, तो बेटा ऐसा लग रहा है खा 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 बोलने में जोर पड़ता है, घा ऐसा लग रही है जैसे अभी प्राण निकल के गिरेंगे। तो जो जिनमें ज्यादा जोर पड़े बोलने में वह महाप्राण होते हैं बच्चों, ठीक है। ज्यादा महान निकल रहे हैं, बड़े प्राण निकल रहे हैं, महाप्राण। अल्प माने थोड़े से प्राण निकल रहे हैं, ठीक है बच्चों। तो इस तरीके से याद रख लेंगे। बेटा देखो मैंने ऊपर भी अघोष पढ़ाया था, ए उसमें भी आ रहा था, दूसरा तो सघोष था, और इधर भी ए आ रहा है, तो जिन दोनों में ए आता है उनमें फर्स्ट जरूर आता है। तो याद रखिए क्योंकि एफ एन आर का सबसे फर्स्ट वर्ण भी एस एन आर ही होता है, तो इसलिए इन दोनों को फर्स्ट तो जरूर देंगे। ये याद रखने की ट्रिक मैं भी ऐसे याद रखता हूं। तो फर्स्ट एंड सेकंड यहां भी दिया था और यहां फर्स्ट थर्ड फोर्थ दिया है, बचा कुचा दूसरी साइड चला जाता है बच्चों। क्या आपने भी ऐसे याद किए हैं? जरूर बताना एक बार। बहुत बढ़िया। चलिए अब और क्या बताऊं बच्चों, अब इनमें अंतस्थ व्यंजन की बात करता हूं। तो महाप्राण कौन से में और अल्प प्राण कौन से में आता है, जरा जरूर बताना। तो बेटा अंतस्थ सारे इसमें आ जाते हैं, ये रे ले वे, बेटा ये यूं ही भूल जाते हैं क्योंकि इनमें अल्प प्राण लगते हैं, ये रे ले वे यही बोल दिए। और ये जब बोलता है तो ऐसे बोलता है, देखिए श, बेटा इनको बोलने का भी तरीका श, ये से, और ये है बेटा, है बोलने में तो वैसे ही पूरे प्राण, जो संघर्ष से आ रहे हैं तो उनमें तो वैसे ही प्राण निकलेंगे, क्योंकि ये तो अंदर घिस घिसा के आ रहे हैं, तो इसलिए हम इनको बोलेंगे बड़े संघर्षी है, और संघर्ष तो बेटा प्राण तो निकलवाएगा ही, ठीक है, जब संघर्ष हो रहा है तो चारों। अब आप कहो सर इसमें नहीं तोड़ते, पिछले में तो है अलग साइड ले गए थे। हाँ बच्चों इसमें नहीं तोड़ेंगे, इसमें अंतस्थ इधर उसमें उधर, सीधा सीधा हिसाब इधर हो चलता है। अब बच्चों मैं आगे बताऊं आपको, अल्प प्राण महाप्राण हमने कर लिया। अब स्वर की बात है तो स्वर भी बड़े आराम से भूल जाते हैं, तो उनमें भी प्राण नहीं निकलते, तो स्वर भी अल्प प्राण के अंदर आ जाते हैं, सारे के सारे स्वर। तो बच्चों क्या आपको याद हुआ? बताइए बच्चों, क्या आपको याद हुआ? बहुत अच्छे से याद हो गए होंगे। अगर आपने इस तरह से सीखा है तो बेटा कभी आप अब इनको भूल नहीं पाओगे, क्योंकि मैंने आपको आपके सामने लिख करके बताया है सारा। अब बात करता हूं बच्चों उच्चारण स्थानों की, और ये चैप्टर हमारा पूरी तरह से क्लोज। अब आप बच्चों अगर आप इस चैप्टर के क्वेश्चन करोगे तो बेटा फिर आपका कोई क्वेश्चन इस चैप्टर से बच जाए तो बता देना, ठीक है बच्चों, कोई क्वेश्चन नहीं बचेगा। चलिए क्वेश्चन सर, टोटल व्यंजन के क्वेश्चन किस तरह से आएंगे? बेटा यही तो क्वेश्चन बनते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा महाप्राण व्यंजन है, निम्नलिखित में से कौन सा अल्प प्राण नहीं है। तो बेटा इस तरह स्पर्श व्यंजन कौन सा है, अंतस्थ व्यंजन कौन सा है, बेटा संघर्षी व्यंजन कौन सा है, इस तरीके से ही क्वेश्चंस इन पर बनते हैं। अब बच्चों अगर मैं देखूं, हाँ 135, हाँ बेटा 135 महाप्राण नहीं है, एक सौ 135 है आपका अल्प प्राण, ठीक है, कंफ्यूज मत हो। महाप्राण दो चार है आपका, 24 है, ठीक है, दो चार और एक तीन पांच आपका अल्प प्राण है। अगर कंफ्यूज हुए तो बेटा हमेशा कंफ्यूज रहोगे, फिर बड़ी दिक्कत हो जाएगी, है ना। तो उच्चारण स्थान क्या है, आपने सुना होगा कि ये तालव्य वर्ण है, ये दंतव्य वर्ण है। तो जो वर्ण जीभ के, जीभ हमारी जिस भाग को टच करे उसको हम उसी वर्ण के नाम से पुकारने लगते हैं। तो बेटा जैसे अगर मैं बोलूं कि हमारे देखिए ये के, च, ट, त, प, ये होते हैं, ठीक है, ये वर्ग हैं। तो अगर हम के वर्ग की बात करूं तो बेटा के वर्ग में कौन से आते हैं, पांच आते हैं। च वर्ग में कौन से आते हैं, पांच आते हैं, च, छ, ज, झ, या बेटा बता तो रखा है ना सारा। अब मैं क्या करूंगा बच्चों, मैं ये करूंगा च वर्ग, छ वर्ग, ट वर्ग, इसको त वर्ग, त वर्ग और प वर्ग, इनमें बांट दूंगा। ठीक है बच्चों, अब इनको मैं उच्चारण स्थान बताने जा रहा हूं आपको। तो जो पहला वर्ण होता है बच्चों, के वाले को हम कंठ बोलते हैं। कंठ कैसे, कंठ कैसे, ये हो गया कंठ। बेटा और ऊपर चलूंगा तो अगला आता है तालव्य वर्ण। क्या? तालव्य वर्ण, जो तालु से बोले जाते हो। ट वर्ण होता है बेटा मूर्धन्य, मूर्धन्य वर्ण जो होते हैं उनको ट वर्ग को मूर्धन्य में रखा गया है। उससे आगे दंत्य वर्ण होता है, दंत्य, तो दंत्य ये त वर्ग आता है इसमें। और प वर्ग होता है बेटा ओष्ठ्य। तो पांच चीजें होती हैं, याद रखोगे कि आप क्या रख पाओगे? पांच चीजें होती हैं, एक कंठ, एक तालु, एक मूर्धा, एक बच्चे दंत यानी दांत, और एक ओष्ठ, ओष्ठ मतलब होठ। तो हमारी जीभ जिस हिस्से को टच करती है, तालु को टच करे, जिनको बोलते समय वो तालव्य वर्ण होते हैं। हमारी जीभ मूर्धा को टच करे तो वो मूर्धन्य वर्ण होते हैं। जो जब जीभ दांत को टच करे तो वो दंत्य वर्ण कहलाते हैं, और जब होठ को टच करे हमारी जीभ तो वो ओष्ठ्य वर्ण कहलाते हैं। अब बच्चे बात इतनी सी है, बस बात सिर्फ इतनी सी है कि क्या वर्ग क्या सर पूरा, हाँ, का खा गा घा अंगा, ये सारा के वर्ग में आएगा। तो कंठ जितने भी होंगे, जितने भी कंठ वर्ण हैं, तो वो सब के वर्ग के सारे कंठ वर्ण होते हैं। लेकिन बच्चों हम याद कैसे करते हैं कि कंठ से, बेटा कंठ से मैं सो रहा था बच्चे, इसको याद करने की ट्रिक, क्योंकि इसमें अभी मुझे स्वर भी बताने कि स्वर कौन से में आएंगे, ठीक है, अंतस्थ व्यंजन कौन से में आएंगे, ऊष्मीय व्यंजन कौन से में आएंगे, ये तो अभी स्पर्शी तो देखें कौन किस में आएगा। 25 याद हो गए कि नहीं हो गए, न्यू बताओ बस, हो गए ना 25। अब बच्चे अगर मैं के वर्ण की बात करूं तो देखिए, मैं सो रहा था बेचारा, कबूतर आया आया आया, उसे कहीं जगह नहीं मिली, इधर तो कपड़े पहन रखे थे, यहां आते ही चोंच मारी बहुत जोर से, चोंच मारी, सो रहा था बेचारा मैं, तो चोंच मारते ही मुंह से क्या आवाज निकले खुद बताओ, ए आ आहा, आवाज ऐसी आएगी, आ क्या कर दिया ये कबूतर ने, कबूतर ने ऐसा पता है क्या कर दिया, क्या कर दिया उसने, आपके अंदर विष फेंक दिया, ऐसा लग दिया जैसे किसी ने विष से डस लिया हो। विसर्ग, तो जो विसर्ग कौन सा होता है बेटा, कल बताया था ना आयोग वह दो, तो ये वाला जो विसर्ग होता है, ठीक है, तो वो इसमें आएगा। तो बच्चों आपको याद रहेगा कि कंठ पे चोंच किसने मारी थी, क्या कबूतर ने मारी थी। अगर के कबूतर ने मारी थी तो पूरा के वर्ग इसके अंदर आ जाएगा। क्या बात याद रही बच्चों?
बहुत बढ़िया से। अब मैं च वर्ग की बात करता हूं, अभी के अभी याद होंगे सारे के सारे। जब च वर्ग की बात करता हूं बच्चों तो इसको ऐसे याद कर, तालु क्या होता है आप जानते हैं बेटा? जो हमारे ऊपर का हिस्सा है ना, जब हम तिल्ली जलाते हैं माचिस के मुंह में दे ले, अन्यू निकाल, देख जलती हुई है, देख जलती हुई, देखो मेरा मुंह फुकता ही नहीं है। तो वो जो मुंह नहीं फुकता ना, वो तालु और मूर्धा होते हैं दो हिस्से उसमें। जो आगे का यानी दांतों का जस्ट पिछला, बेटा जीभ के ऊपर की जो छत है ना, छत, हमारी छत वो है, और आगे की छत जो दांतों की साइड की वो मूर्धा है, और पिछली छत गले की साइड की तालव्य है, तालु है, तालु। तो वही मैं कहना चाह रहा हूं। तो बेटा तालु क्या होता है? तो तालु होता वही छत, ठीक है। अब आपको अगर मैं बोलूं, अगर मैं आपके बोलूं बेटा टोटल व्यंजन, देखिए इसके कोई फिक्स नहीं है, टोटल व्यंजन आपको कोई फिक्स नहीं बताएगा। अगर मैं बोलूं 25 स्पर्श, 4 अंतस्थ, 4 आपके ऊष्मीय है, तो 33 व्यंजन पे बात खत्म कर दी जाती है, ठीक है। लेकिन अगर उसमें उत्क्षिप्त मिला दूं तो वो 35 बन जाते हैं बच्चों, ठीक है। अगर उसमें मैं और 4 मिला दूं, 4 39 यानी संयुक्त व्यंजन, तो वो 39 बन जाते हैं। तो और बेटा और भी मिलाने वाले मिला देते हैं, जैसे आगत व्यंजन को मिला दिया। इसलिए कभी इसकी कोई फिक्स गिनती नहीं पूछी जाती है, इसलिए आप टाल मारो उसकी। बहुत बढ़िया। अब अगर मैं बोलूं च वर्ग की बात, बेटा च वर्ग को याद करना कितना आसान है। च चम्मच पढ़ते आए हैं ना आज तक, तो याद रखना च चम्मच से याद करवा रहा हूं। च चम्मच से मां अपने बच्चे को दूध पिला रही थी, च चम्मच से, च चम्मच से बच्चे को दूध पिला रही थी, बच्चा पी रहा था, ला मम्मी और ला, बेटा पिए गया बच्चा, अचानक से रोया, रोया, रोया। कैसे रोएगा बच्चा बताओ ना, कैसे रोएगा बच्चा? बच्चा रोएगा ई ई करेगा, ई करेगा बच्चा, और क्या करेगा? बच्चे की मां ने पूछा ई क्यों कर रहा है, चम्मच लग गई क्या, चम्मच लग गई क्या मुंह में? बच्चा भी आजकल का मॉडर्न है, पता क्या बोलता, यस यस, चम्मच लग गई मम्मा, यस, सही पकड़ी हो मम्मा, बिल्कुल सही पकड़ी हो। तो यस यस भी आपका याद हो जाएगा बच्चों। आपको यस ऐसे ही लिखा जाता है ना बच्चों, तो ये आपका 4 और ऐड हो गए। तो याद रखना जब भी तालू की पूछे तो तालू में बच्चे के चम्मच लगी थी, तो छह चम्मच पूरा, और चम्मच करके बच्चा रोया कैसे था, ई ई करके रोया था। और फिर मम्मा ने पूछा चम्मच, तो बेटा यस बोला था उसने। बहुत बढ़िया। अब मैं टे वर्ग की बात करता हूं, तो बेटा टे वर्ग को हम ऐसे याद रख सकते हैं जैसे अब देखिए ट वर्ग, ट वर्ग को आप ऐसे याद रख लो कि ट वर्ग को कि देखिए मूर्धा, मुर्दा, वैसे हम मुर्दा को मुर्दा ही कह दे कि भैया मुर्दा हो गया, वो तो मर लिया। मुर्दा क्यों ज्यादा टमाटर खा लिए, ट टमाटर मुर्दा क्यों बना, घने टमाटर खा लिए भाई, टमाटर खा लिए। अब भाई टमाटर खा लिए तो वैद्य को बुलाओ भाई, हो सके अभी जिंदा हो जाए। तो बेटा पहले जमाने में वैद्य भी कैसे रहते थे, ऋषि टाइप रहते थे, ऋषि टाइप। क्या रे रे और से, बेटा रे रे और से, ऋषि बन गया कि नहीं, ऋषि, रे से ऋषि वाला, और ऋषि में भी यही वाला से बनता है, रे तो दोनों एक साथ आएंगे, ये वाला भी और ये वाला भी, ठीक है। तो रे ऋषि इसमें आ गया, पूरा ट टमाटर इसमें ही चला गया। और बच्चों अब इसमें और क्या हो सकता है, अगर मैं ट टमाटर की बात करूं तो रे और से काफी है, इतना ही बहुत है इसके लिए। अब आगे बात करता हूं बच्चों, इसमें कोई स्वर और नहीं है, बस यही स्वर है रे वाला। ये भी तो स्वर है ना बच्चों, इसमें स्वर ये हैं, इसमें स्वर ये हैं। अब मैं तय वर्ग पे आता हूं, अब मैं तय वर्ग पे आता हूं बच्चों, याद रखना तय वर्ग। तय होता है, हम बच्चे जब थे तो पढ़ते थे तय तख्ती, तय तख्ती। तो बेटा जब तय तख्ती बच्चों पे तो तय तख्ती होती थी बेटा, जब बच्चों की लड़ाई बाज जाती थी तख्तियों की कुश्ती होती थी, तख्ती मार दी बेटा। जब बच्चों की लड़ाई बाजी तो उसने दी उसके घुमा के, अच्छा मैं लिया से बोली ले साले, तो तय तख्ती ले भी और साले में भी ये बनती है बच्चों, ले और साले। तो भाई ये हो गया पूरा तय वर्ग। तो तय वर्ग से क्या तोड़ा था, तख्ती से दांत, तो दंतव्य, इसलिए तख्ती वाला पूरा दांत पे चला जाएगा बच्चों। तो तख्ती दांत में लगी, गाली दे के मारी थी भाई, लड़ाई प्यार से थोड़ी मारा, ले भैया थोड़ी तख्ती लगवा ले, तो भैया मुंह से निकलेगी वो तो। चलो आगे बढ़ो बच्चों, अब मैं पै वर्ग की बात करता हूं बेटा। अगर मैं पै वर्ग की बात करूं तो यहां पर क्या आएगा, यहां पर क्या आएगा, तो अब आप कहोगे सर पै वर्ग ये बच्चा वर्ण होते हैं बच्चों। सबसे पहले बच्चों के मुख से प फ ब भ म ही निकलता है, ठीक है बच्चों। अब पै वर्ग, जब पै से तो हम पै पतंग पढ़ते हैं, जब पतंग आसमान में उड़ती है तो भाई ओ कैसे कहते हैं, ओ उरी भाई उरी, ओ ऊ कहाँ उरी, पकड़ो उसको पतंग। तो भाई ये दोनों ऊ ऊ पतंग के लिए ही हम कर सकते हैं। बहुत सुंदर बेटा, ये हमने पै वर्ग पूरा, तो पै से पै पतंग, पतंग के लिए उरी उरी किया था। और बच्चे पै पतंग को होठ से कैसे जोड़े, तो होठ से आप ऐसे जोड़ सकते हो कि पै वर्णों में सब में पूरे पै वर्ग में बेटा प वर्ग में पूरे में होठ मिलाने ही पड़ेंगे। कोई सा भी वर्ण आपका प वर्ग का आपका बिना होठ मिलाए बोला ही नहीं जा सकता। प, फ, बा, भा और मा। बेटा कोई सा भी वर्ण ऐसा हो, कोई माई का लाल या माई की लाली जो इसको बोल सके बिना होठों को मिलाए, बिना होठों को मिलाए अगर कोई भी इसको बोल पाए तो जरूर बताना, उसका इंटरव्यू लूंगा अपने चैनल पे बुला के। ठीक है बच्चों, चलो फिर दिखाएंगे भाई ये तगड़ा, ये तगड़ा जलवा है इस बच्चे का। भगवान ने इसके होठ ही गलत बनाए क्योंकि इसका काम ही नहीं है होठों का। अब बच्चों अगर आगे बोलूं तो अब आप कहोगे सर अभी तो ये भी तो रह गए सर, ओ रह गया, औ रह गया। जो होशियार बच्चे जो कह रहे थोड़े शैतान बच्चे होंगे, सर ये तो रह ही गए, ये तो बताया ही नहीं अभी आपने, बाकी तो सारा किस्सा बता दिया आपने। ये रे ले सब आ गया बच्चों, तो सब आ गया, तीनों से आ गए, है हलकारा ऊपर ही आ गया था। अब बच्चों और क्या रह गया, और रह गया अब एक वे भी रह गया बेटा, अंतस्थ में ये भी रह गया, उसमें तो सारे आगे ऊपर चेक कर लेना, और ये रह गए, तो ये पांच रह गए। इनको कैसे बोलते हैं जरा ध्यान दो बेटा। ये क्या है, ये दोनों एक ही थाली के हैं, ये भी एक ही थाली के हैं, तो इनका एक ही स्थान है बोलने का। अब बच्चों आपको भी पता है कि ये ए से मिलके बनते हैं, तो ए तो इसमें आएगा। अब ए के बोलने का स्थान बताओ, ए आह वो वाली आवाज थी, के कबूतर वाली थी, कंठ वाली थी, तो कंठ, कंठ प्लस, अब ये ओ किससे, कल बताया था बच्चों, ये ओ किससे मिलके बनता है, ए प्लस ऊ से मिलके बनता है। तो ऊ किसमें आया था, ऊ किसमें, पतंग, वो उड़ रही, पतंग वाला ओष्ठ में था, तो बेटा ओष्ठ, तो ओष्ठ और कंठ से मिलके बनता है, अर्थात इसको क्या बोलूंगा बेटा, पूरा मैथमेटिक्स बना दिया मैंने यहां कि लॉजिक बता रहा हूं कैसे बना है कंठोष्ठ। अब आप कभी भूल नहीं सकते इसको कि कंठोष्ठ क्यों है ये दोनों, ये दोनों कंठ और होठ से मिलके बनते हैं। अब बच्चों इसकी भी बात करूं तो ये ए प्लस ई से मिलके बना है, कल सिखाया था, ए ई से ए बनता है। अब ए से क्या बनता है बेटा, ए तो कंठ का है और ई किसमें बना था, बच्चा चिल्लाया था ई ई मम्मी तालू में लग गई थी जब उसको उसके तालू में मम्मी ने चम्मच मार दी, तो कंठ और तालू, तो बेटा कंठ तालव्य इसका बोल देते हैं, कंठ तालव्य वर्ण कौन से हैं, तो कंठ तालव्य ये दोनों वर्ण हो जाते हैं, ए और आई, कंठ तालव्य। अब बच्चों मैं इसको बोलूं तो ये भी दो से मिलकर है, ये कैसे बोल सकता हूं दो पे सर, इसको ऐसे बोलते हो, एक बार बोल के बताओ, वे वे, बोल के बताओ वे। बेटा ऐसा लग रहा है हमारे दांत जो है ना, जीभ का कहीं काम नहीं इसका, वे दांत होठों को काट के फेंक देंगे। वे बोल के देखो, दांत जो है होठ को काट के खा जाएंगे आज, ऐसे लग रहा है। तो इसलिए दंत प्लस होठ अर्थात इसको दंत ओष्ठ कहता हूं। और बच्चे ये चैप्टर बिल्कुल पूरी तरह से क्लोज हो जाता है। अब आपको हर किसी का उच्चारण स्थान पता है और मुझे पता है बच्चों अब आप इस पे किसी पे नहीं अटकोगे। ये चैप्टर मैंने आपकी लाइफ से खत्म कर दिया, ऐसा मान सकता हूं। बेटा पसंद आया हो तो लाइक जरूर करके जाना और अपने दोस्तों से, बच्चों आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट कर रहा हूं, अपने दोस्तों से जरूर बता देना कि यहाँ क्लास बहुत बेहतरीन चल रही है। अगर आप एक बार अपने दोस्त को ले आए, उसको रोकना हमारा काम है। और बच्चों हर चीज, हर वो चीज पढ़ाएंगे जो आपको शायद कहीं भी आज तक ना मिली हो, और इतने बेहतरीन ढंग से सिखाने की कोशिश करेंगे कि बच्चों बस आपसे बस इसलिए इतना बच्चे इतना जोर लगा रहे हैं, फ्री में सब कुछ इसलिए दे रहे हैं ताकि हम ज्यादा से ज्यादा लोगों के पास पहुंच सकें और बता सकें कि हम भी टीचिंग में आ चुके हैं। ये इसमें हमें आपका सहारे की जरूरत तो होगी ही होगी। आप सब लोग बिना टाइम गवाए 9 बजे जरूर आएंगे बच्चों, और आपको पता लगेगा कि हाँ 9 बजे ही क्यों, हर क्लास पे आना। 9 बजे तो मेरी इस टाइम तक बच्चों का डेटा भी हो सकता है खत्म हो जाता हो। और कल टारगेट करना बच्चों मेरे साथ कि हम 1500 लाइव ला सकें इस क्लास में, अगर आप करा सकते हो, वरना तो कोई एक्स्ट्रा पैनिक लेने की जरूरत नहीं है। ओके बच्चों, बाय बाय, फिर मिलते हैं कल 9 बजे। मैं तो इसी टाइम मिलूंगा बच्चों, ठीक है।